नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel India farming management में। मेरे से बहुत से लोग जानना चाह रहे थे कि आप हमें रिकमेंड करो किसके पास जाके हम डेयरी फार्मिंग की सिखलाई लें, अपना नया फार्म करें तो किससे सीखें, ब्रीड के बारे में, फीड के बारे में, या फिर एनिमल्स से हम कैसे दूध उत्पादन करके नए प्रोडक्ट बना सकते हैं, या फिर इस ओवरऑल प्रोजेक्ट से हम कैसे अर्निंग कर सकते हैं। तो Surya foundation यहाँ पे मेरे को आने का मौका मिला है, यहाँ पे आपको ट्रेनिंग दी जाएगी इन सब चीज़ों के बारे में जो मैंने पहले बताया है। आप अच्छे तरीके से सीख सकते हैं और अपने डेयरी फार्मिंग के मॉडल को कामयाब बना सकते हैं। देसी गोवंश जो है उसका जो मॉडल है वो लगभग क्या है कि उसमें हमें दूध प्रोडक्शन काफ़ी कम मात्रा में मिलता है, या तो दूध आपका महंगा बिकता है तो आपको लाभ होगा, या फिर आप उसमें कुछ वैल्यू एडिशन करते हैं तो आपको उसमें प्रॉफिट आएगा, तब जाके आपका डेयरी फार्मिंग देशी गोवंश का सक्सेसफुल हो सकता है। मेरा ये खुद का मानना है, बाकी आप लोगों की राय क्या है, मेरे व्यूअर्स क्या सोचते हैं वो अलग बात है। मैं सोचता हूं कि आप किसी भी कार्य से अगर आपको लाभ नहीं आ रहा है, आपका टोटल खर्चा लगा के उसमें आपको प्रॉफिट नहीं आ रहा है, मतलब आप अपनी आजीविका अच्छे से नहीं चला पा रहे हैं, तो वो काम खराब है। क्योंकि हम अपनी ऊर्जा, समय और थोड़ा बहुत धन भी उसके अंदर लगाते हैं तो वो सारा उसके अंदर व्यर्थ जाता है। तो यहाँ पे देसी गोवंश या फिर भैंसों को लेके या फिर और जो ब्रीड होती हैं बाहर की हैं उनके बारे में प्रशिक्षण अच्छे से करवाया जाता है। एनडीडीबी और जो भी अपने एनडीआरआई वगैरह के जो प्रशिक्षित लोग हैं वो यहाँ पे आपको ट्रेनिंग करवाते हैं। इनका एक सर्टिफिकेट भी मिलता है जो मान्य होता है अगर आप अपने डेयरी फार्म का लोन लेते हैं या फिर और किसी तरह का लोन लेते हैं जो पशुपालन से संबंधित हो। तो ये सारी जानकारी मैं यहाँ जो प्रशिक्षण संस्थान के जो हेड हैं Surya foundation में गौतम जी, उनसे जानकारी लेंगे और आपको बखूबी पूरी जानकारी दी जाएगी कि कैसे कौन लोग किस तरह से संपर्क कर सकते हैं और क्या-क्या सुविधाएं यहाँ पे आप सबको प्रोवाइड करवाई जाती हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करें। वीडियो आपको अच्छी लगेगी, वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी हासिल हो। और एक बात और, अगर आप पहले से ही डेयरी फार्मिंग करते हैं तो भी आपको ये जानना जरूरी है कि आपके एनिमल्स कैसे होने चाहिए, किस तरह की ब्रीड हो, कैसे आप अपनी ब्रीड को इम्प्रूव करें, कैसे आप अपने डेयरी फार्मिंग में और ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को शेयर करना ज़रूरतमंद लोगों को, अपने भाई बंधु को बिल्कुल ना भूलें। तो गौतम सर, Surya foundation में किसानों के लिए या युवाओं के लिए जो डेयरी फार्मिंग में काम करना चाहते हैं, मेरे से कई सारे मेरे व्यूवर्स, मेरे जो मित्र हैं वो जानना चाह रहे थे कि कहाँ से हम इसका प्रशिक्षण लें, जानकारी जुटाएं ताकि एक अच्छा पशुपालन का काम शुरू कर सकें या फिर जो कर रहे हैं उनको थोड़ा और इम्प्रूव कर सकें। तो थोड़ा सा अपने बारे में, आपकी फाउंडेशन के बारे में, आपके प्रशिक्षण के बारे में मेरे व्यूवर्स को खोल के बताएं।
जैसा कि लोग पशुपालन में और शुरुआत कर देते हैं, डेयरी फार्मिंग की शुरुआत करते हैं, मेरा ये मानना है कि आप एक छोटा सा बाइक, एक कार भी चलाते हैं तो आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन डेयरी का इतना बड़ा सेटअप आप शुरू करते हैं, वो भी बिना प्रशिक्षण के आप करते हैं, तो निश्चित रूप से इसमें बहुत संभावना रहती है फेल होने की। और अधिकतर होता है कि देसी गोपालन में जो लोग पहली बार में ही फेल हो जाते हैं या जिनको घाटा होता है, वो दोबारा इधर मुड़ के नहीं देखते हैं। तो इसलिए हमारी संस्था का मानना है और इवन भारत सरकार के पशुपालन विभाग का मानना है, डेयरी फार्मिंग के लिए प्रशिक्षण बहुत ज़रूरी है। और अगर वैज्ञानिक पद्धति से हम डेयरी सेक्टर में ट्रेनिंग ले लें तो आने वाले दिनों में हम वो सारी चीज़ों से बच सकते हैं जिनके कारण से हमको घाटा होता है। Surya foundation द्वारा इस प्रकार के प्रशिक्षण शिविरों का और विशेष रूप से पशुपालन और जैविक कृषि के प्रशिक्षण शिविरों का आयोजन होता है। पिछली बार हमने एक प्रशिक्षण शिविर लगाया भारत की सबसे बड़ी डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट एनडीआरआई करनाल के माध्यम से, और लगभग सवा दो सौ पूरे देश भर से संख्या हमारे साथ पूरे छः दिनों तक रही और देश के अलग-अलग विभागों के, जैसे मैंने बताया एनडीआरआई, गढ़वासू, लुवास के साइंटिस्ट हमारे इस ट्रेनिंग कैंप से जुड़े हुए थे, ऑनलाइन था। आने वाले दिनों में हम प्रैक्टिकल यहाँ अपने ही संस्थान में इस प्रकार का ट्रेनिंग रखने वाले हैं। मूल रूप से जो प्रशिक्षण होता है डेयरी का, वो चार बातों पर आधारित है, जिसको हमने बेस माना है। सबसे पहली बात है वो है फीडिंग की, यानी आप अपने डेयरी फार्म में फीडिंग को मैनेज कर लिए, यानी आहार प्रबंधन, चाहे वो चारा के रूप में हो चाहे अन्य चीज़ से जो आप फीडिंग देते हैं, तो आहार प्रबंधन सबसे पहले ज़रूरी है। दूसरा ब्रीडिंग। ब्रीडिंग की मैं बात बताऊं, अभी देखिए ये हमारी गंगा गाय है, ये हमारी गंगा गाय नामधारी ब्लड लाइन की है और इसकी सुंदरता देखिए, ये ब्रीड कैरेक्टर्स इतने अच्छे हैं, इसने पहली ब्यात में 15 किलो दूध दिया है। तो ब्रीडिंग का इतना महत्व है। किसान ने देसी गाय को, हमने सभी गायों के अलग-अलग नाम रखे हैं, किसान ने देसी गाय को अपने खूंटे से अलग क्यों किया? क्योंकि वो दूध से कम थी। और इस प्रकार की ब्रीडिंग करके, अच्छे नस्ल संवर्धन करके, अच्छे बुल्स के सीमन का यूज़ करके जब हम नस्ल सुधार करते हैं तो ऐसी गाय जब किसानों के यहाँ होती है वो वास्तव में वही, अ, सच्चे अर्थों में लाभदायक होती है और बहुत उससे किसानों को भी लाभ मिलता है। तीसरा ये है कि रोग प्रबंधन, पशुओं में आने वाली बीमारियों को आपने समय से भांप लिया और उसको समझा तो वो आपको डायग्नोज करने में आसानी होती है, तो रोग प्रबंधन। और चौथा और विशेष रूप से वो है मिल्क प्रोसेसिंग का। जो भी आपका डेयरी में जो मिल्क है उसको आपने प्रोसेस कर लिया, आपने दूध का सही, अ, रूप से प्रोसेसिंग कर लिया, उसका घी बनाया, उसका पनीर बनाया, उसका मक्खन बनाया और वो सही सेल आउट किया, तो ये प्रोसेसिंग भी अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है। मैंने चार चीज़ें बताई, आहार प्रबंधन, दूसरा नस्ल सुधार, तीसरा आपका रोग प्रबंधन और चौथा है आपका मिल्क प्रोसेसिंग। इसमें पांचवी चीज़ और हम इंक्लूड करते हैं और वो है डेयरी अपशिष्ट प्रबंधन। वास्तव में डेयरी में जिसको अपशिष्ट मानते हैं वो है गोबर और गोमूत्र का। अपनी गाय दूध दे या ना दे, लेकिन वो रोज गोबर और गोमूत्र देती है। उसका अगर सही रूप से प्रबंधन सीख लिए तो इसमें और वैल्यू एडिशन हो जाता है, इसमें घाटा नहीं होता। सबसे बड़ी बात यह। और हमने इस चीज़ को सामान्य किसानों तक पहुंचाने का अभियान बनाया है। देखिए, हम अपने साधना स्थली में और डेयरी अपशिष्ट प्रबंधन के लिए इस प्रकार से गो, गोबर के हम ये धूप बत्ती बनाते हैं। आजकल बहुत सारी डिमांड ऐसी है कि लोग बांस का जला हुआ धूप बत्ती यूज़ नहीं करते और शास्त्र के विरुद्ध है, तो गोबर से और कुछ हर्ब्स मिला करके ये हम धूप बत्ती बनाते हैं। और उसके बाद हमने इसी के गोमूत्र से ये फिनाइल बनाया है। फिनाइल का हमने नाम दिया पवित्रा, यानी स्वच्छता से पवित्रता की ओर। और ये फिनाइल घरों में उपयोग करने के लिए गोमूत्र से बना हुआ ये फिनाइल है। उसके बाद हमने इस दिवाली में एक प्रयोग किया, ये गोबर के दिए बनाने का। ये इको फ्रेंडली दिए हैं और ये दिए जला करके और बाद में ये डिकम्पोज हो जाते हैं। तो हम स्वावलंबन की ओर बढ़ें, आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ें, इसीलिए ये दियों का प्रयोग इस प्रकार से कलरफुल दिए भी हम इसमें बनाते हैं। और ऐसे ही हवन के लिए हमने हवन के उपले भी बनाए हैं। तो यानी ये जो बाकी सारी चीज़ें हैं, ये डेयरी से निकलने वाला अपशिष्ट को हमने प्रबंधन कर लिया, इसका सही उपयोग कर लिया, तो हम इसमें और आगे बढ़ सकते हैं, अपने खर्चों को कम करके अपने आमदनी में इसको और लाभ कमा सकते हैं। और अगली बात लास्ट में अपशिष्ट प्रबंधन में आती है और वो है बायोगैस की। देखिए, गोबर गोमूत्र का उपयोग कैसे सही रूप से हो, इसके लिए बायोगैस एक वरदान है सामान्य लोग से। जो लोग अपने परिवारों में या अपने फार्म में, अपने डेयरी सेक्टर में बायोगैस का उपयोग कर लेते हैं, स्लरी का उपयोग करते हैं, वो लोग इस चीज़ से बहुत अच्छी तरह से इसका लाभ कमाते हैं। बायोगैस अपने आप में वरदान इसलिए मैं कहता हूं क्योंकि ये जो वेस्ट होने वाली चीज़ें हैं, इसका गैस का उपयोग हो गया। नॉर्मल एलपीजी देखिए आज दिनों दिन उसका रेट बढ़ रहा है और आपने इस गैस का उपयोग अपने भोजन बनाने के लिए किया और निकलने वाली स्लरी को आप अपने खेतों में यूज़ करिए, या आपने उसमें थोड़ा सा और सूक्ष्म तत्व मिला करके उसको और आपने ऑर्गेनिक मैन्योर बना दिया, तो वो आपके खेतों के लिए एक रामबाण औषधि हो जाती है। यानी मुख्य रूप से अगर कहा जाए तो मनुष्य, गाय और भूमि, ये तीनों एक गोल्डन ट्रायंगल है जो एक दूसरे पर आधारित है। हमें इसी संरचना को बनाए रखना है, बरकरार रखना है।
तो सर, इसके लिए ट्रेनिंग के लिए क्या कोई एलिजिबिलिटी है या फिर कोई भी बंदा इसको ज्वाइन कर सकता है?
मुख्य रूप से हम उनको सुपात्र मानते हैं जिनके अंदर ये ललक हो कि मुझे इस सेक्टर में कुछ आगे बढ़ना है। देखिए, बहुत डिग्री का वैल्यू नहीं है। ये जो हम बात करते हैं पढ़ाई की डिग्री का, इस, ये बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं है। सबसे पहले मन में लगन हो, इच्छा हो, मुझे इस क्षेत्र में कुछ काम करना है, अच्छा काम करना है। और बाकी सामान्य से दसवीं या बारहवीं और ग्रेजुएशन जो लोग किए हैं इस फील्ड में आते हैं और करते भी हैं।
कितने दिन का टाइम पीरियड रहता है सर इसमें?
ये मुख्य रूप से हम छः दिनों का ये प्रशिक्षण इसके लिए करते हैं।
अच्छा, यहाँ पे रहना, खाना पीना सब,
सारी व्यवस्था यही है। यहाँ एक सौ लोगों का एक कैंपस है जिसमें सामूहिक निवास है, भोजन की व्यवस्था है और यही प्रशिक्षण की व्यवस्था है। हमारा मानना है कि बहुत ज़्यादा सुविधा तो नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा कंटेंट आपका सही होना चाहिए। जो आपको विषय दिया जा रहा है, जो आपको जिस शिविर का उद्देश्य है वो प्रभावी हो, तो नॉर्मल रहना खाना से आप अच्छा प्रशिक्षण कर सकते हैं।
तो इसमें सर्टिफिकेट वगैरह भी कुछ दिया जाता है सर?
ये बिल्कुल हम सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि हम जो प्रशिक्षण करते हैं विशेष रूप से डेयरी फार्मिंग का, वो भारत सरकार की अलग अलग इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर करते हैं। जैसे पिछली बार हमने एनडीआरआई से मिलकर किया था, अब हम एनडीडीबी और केंद्रीय गोवंश अनुसंधान संस्थान के साथ मिलकर के ये कार्यक्रम करेंगे और उसी संस्थान का ही हम कोशिश करते हैं वो उनको डिग्री मिले जो आगे आने वाले दिनों में उनके लोन में या आने वाले डेयरी सेक्टर में उनको मदद करे।
तो ये निःशुल्क रहता है सर या कुछ मिनिमम चार्ज इसका लिया जाता है?
बहुत कम शुल्क, मैंने जैसे बताया पिछली बार हमने केवल दो हज़ार रुपये शुल्क रखा था, तो बहुत रीजनल रेट पे जो अपने किसान जो है एफर्ट कर सकें, ऐसे ही सामान्य शुल्क में करते हैं। और हर एक शिविर से पहले हम इसकी जानकारी यूट्यूब के माध्यम से और अन्य लोगों के माध्यम से देते हैं।
तो ये सिर्फ देसी गोवंश के लिए है या सर कोई भी डेयरी फार्मिंग का, भैंसों का या फिर मान लो और जो बाहर की ब्रीड है उनका ही प्रशिक्षण आप करवाते हैं?
देखिए, कुछ तो स्पेसिफिक करते हैं, केवल गाय आधारित प्रशिक्षण है। जैसे जो हम गोबर के उत्पाद बनाते हैं उसमें हम कोशिश करते हैं देसी गाय का ही गोबर गोमूत्र का उपयोग करना, उसका लाभ है। लेकिन जब हम डेयरी सेक्टर की बात करते हैं तो उसमें भैंस पालन भी है, उसमें गाय पालन भी है, उसमें दूध उत्पादन संबंधी जितने भी पशु हैं उन सब का है, तो डेयरी में ओवरऑल आ जाता है।
सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका जानकारी शेयर करने के लिए। उम्मीद है बहुत से लोग आपसे कॉन्टेक्ट करेंगे और इस शुभ कार्य से लाभान्वित होंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद।